अगामी नगर निगम सहित 2022 के विधान सबाव चुनाबों की तैयारियों को लेकर सोलन में शिमला संसदिय क्षितर की दो दीवसिय प्रशिक्षन कारेक्रम संपन हुआ समापन अफसर पर्सु अस्यमंत्री रजीव सैजल उर्जा मंत्री सुख्राम चोधरी पूरबिस अध्यक्ष एवम नाहन के विधायक डॉक्टर राजीव विंदल के साथ भाजपा महिला मोर्चा की प्रदेशा अध्यक्ष रश्मीधर सूर ने भाग लिया उनके साथ इस कारिक्रम में शिम्रा संस्दीक शेतर के पदाधिकारियों ने भाग दिया अभ्यास भर्ग में भाजपा को किस तरह से और अधिक मजबूत किया जाए और किस तरह से अगामी चुनाबों में एक जुटता से कारिक किया जाए सहीत भाजपा को जल्द ही पेपलेस पार्टी बनाया जाएगा इसके बारे में विस्तार से रणनिती तयार की गई बात काते हुए स्वास्य मंत्री रजीव सहजर ने बताया कि भाजपा की अगामी रणनिती को तयार करने सहीत अंतोदे के मूल मंत्र को सार्थक करने के लिए भाजपा द्वारा इस सारा के प्रशिक्षन कारेक्रम आयोजित के जाते हैं पार्टी के संगठन के विश्यों के अतरिक्त जो है हमारी सरकार की उपलब्धियां क्या रही है केंदर सरकार में प्रधानमंत्री नरेंदर मुदी जी की सरकार की उपलब्धिया यानि अन्तियोदे को लेकर के एक जो बहुत जवर्दस्त प्रयास इस देश के अंदर जब जब भरतिजंता पार्टी के सरकार चाहे वो अट्रिल जी के नतितों में रही हो अब उसका विराज सुरूप जो है वो प्रधानवती नरेंदर मोदी जी के नतितों में पूरे देश में जिस प्रकार से काम हुए हैं उसकी भी चर्चा जो है वो विस्तार से होती है क्योंकि भरतिजंता पार्टी अगर कहीं सरकार बनाती है तो सरकार को बनाने का जो उदेशे है वो है अंतियोदे यानि विकास की दौड में सबसे पीछे खड़ा हुआ जो व्यक्ति है उसको भी आगे लेकर के आना और इस परकार से संपून समाज को जो है वो शक्ति संपन बनाना ये भारती जंता पार्टी की सरकारों का उदेशे ह होता है और लक्षे होता है